नमस्कार दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में नए बिजनेस आइडिया के साथ हम आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे बिजनेस के बारे में जिसका इस्तेमाल आज हर घर में होता है, चाहे वो गांव हो या शहर। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं स्क्रब पैड बिजनेस के बारे में। आप चाहे तो स्क्रब पैड का बिजनेस अपने घर में ही बड़ी आसानी से शुरू कर सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों, इस बिजनेस में लागत बहुत कम और मुनाफा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसकी रॉ मटेरियल की कीमत बहुत कम और माल तैयार होने के बाद इसकी कीमत ज़्यादा हो जाती है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए एक स्क्रब पैकिंग मशीन लेने की ज़रूरत होगी और रॉ मटेरियल के रूप में स्क्रब पैड एवं पैकिंग मटेरियल। दोस्तों, अगर आप यह बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं इस बिजनेस से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी, जैसे मशीन कहाँ मिलेगी, रॉ मटेरियल कहाँ मिलेगा एवं स्क्रब पैड कहाँ मिलेगा और इस बिजनेस में लागत कितनी आएगी, और एक प्रॉफिट रिपोर्ट के माध्यम से यह भी बताऊंगा कि इस बिजनेस को शुरू करने के बाद हमें इस बिजनेस से मुनाफा कितना प्राप्त होगा। दोस्तों, एक बात और, अगर आप स्क्रब पैड अपने घर के यूज के लिए सस्ते कीमतों में खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, जहां क्लिक करके आप घर बैठे मंगवा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी करूंगा कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी या जानकारी अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक एवं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि किसी भी बिजनेस को बड़े पैमाने पर शुरू करने के लिए हमें कुछ फॉर्मेलिटीज है जो कि पूरी करनी होती है, जो इस प्रकार है। पहला है Udyog Aadhaar dot G O V dot in में हमें अपने बिजनेस को रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। दूसरी है जीएसटी रजिस्ट्रेशन यानी कि good and service tax registration, इसे आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं या किसी सीए की मदद से आप करवा सकते हैं। दोस्तों, आपको यह भी जानकारी होनी चाहिए कि किसी भी बिजनेस को शुरू करने के लिए हमें दो तरह की फंडिंग की आवश्यकता होती है। पहला है फिक्स्ड कैपिटल यानी कि निश्चित पूंजी, दूसरी है वर्किंग कैपिटल यानी कि कार्यशील पूंजी, जिसे आप कैश, क्रेडिट या ओवरड्राफ्ट की सुविधा से उठा सकते हैं। इसके लिए आप किसी भी बैंक या वित्तीय संस्थान जैसे माइक्रो फाइनेंस या सहकारी समितियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। और सबसे जरूरी बात, एमएसएमई के तहत आप लोन भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि ये मशीन और रॉ मटेरियल हमें कहाँ मिलेगी और कितने कीमतों में मिलेगी। और इस वीडियो के सबसे अंत में हम एक प्रॉफिट रिपोर्ट के माध्यम से आपको बताएंगे कि इस बिजनेस में हमें कितना मुनाफा होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्क्रब पैड पैकिंग मशीन के बारे में।
दोस्तों, मशीन के लिए आप www.indiamart.com पर लॉगिन हो सकते हैं। लॉगिन होने के बाद सर्च बार में टाइप कर दे scrub pad packing machine. Search पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नीचे देख सकते हैं बहुत सारी मशीनें आ जाएंगी। ये मशीनें जो हैं अलग अलग रेट की हैं, अलग अलग कैपेसिटी की हैं और अलग अलग कंपनीज की। तो आप जो भी आप, आप अपनी कैपेसिटी अनुसार यहाँ से मशीन मंगवा सकते हैं। आप देख सकते हैं स्क्रब पैड पैकिंग मशीन जो है चार लाख पैंतीस हज़ार रुपये की है। यहाँ आइए तो तीन लाख पचास हज़ार रुपये की है। इसके नीचे आइए तो तीन लाख पचास हज़ार रुपये की है। उसके नीचे आइए दो लाख पचास हज़ार रुपये की है। तो इसमें से आप चार लाख पाँच लाख न लेकर अगर दो लाख पचास हज़ार रुपये, दो लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का भी लेते हैं तो इस मशीन की जो कैपेसिटी है एक मिनट में दस पाउच पैक कर देगी स्क्रब पैड की। तो आप अगर कोई सा भी मशीन लेना चाहते हैं उसके सामने में आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी का नाम है, उनका कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ से आप उनसे चैट भी कर सकते हैं। या जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर फिलअप करने के लिए बोलेगा और सबमिट करने से भाई अपने आप वो कॉल आपको कॉल बैक कर देंगे कि आपको क्या चाहिए, आपसे पूछ लेंगे। तो यहाँ से आप मशीन ले सकते हैं। मशीन के अलावा आपको रॉ मटेरियल भी चाहिए। रॉ मटेरियल के लिए भी आप www.indiamart.com पर लॉगिन हो सकते हैं। लॉगिन होने के बाद आप स्क्रब पैड केवल टाइप कीजिएगा तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप देख सकते हैं स्क्वायर इंच में है ये 0.09 पैसे का, यानी कि 9 पैसे का, 9 पैसे का एक स्क्वायर इंच है। यानी कि जिस साइज का स्क्रब पैड हम बर्तन धोने के लिए इस्तेमाल करते हैं उस साइज का लेने के लिए आपको कम से कम दो रुपये ढाई रुपये पड़ जाएंगे एक पैड के रॉ मटेरियल। इनको लेके हमें पाउच में पैक भी करना है। तो आप यहाँ से अलग अलग रेट की है, तो नॉर्मल जो चलता है वो यही है। जी देखिए यहाँ पे दो रुपये पीस भी है ये, तो ये नॉर्मल वाला है जो सभी लोग यूज करते हैं, नॉर्मल मार्केट में मिलता है दो रुपये प्रति पीस। यहाँ से दो रुपये प्रति पीस लेकर आप चाहे जितना ऑर्डर करें वो आपको दे देंगे। लेंथ चार इंच है और इसका जो बर्थ है वो तीन इंच का होगा जो नॉर्मल है। इसके सामने कंपनी का नाम है, कॉन्टैक्ट नंबर है, आप यहाँ से कॉन्टैक्ट करके यहाँ से मंगवा सकते हैं। और जो पैकिंग मटेरियल है इसका, जो पाउच चाहिए पैक करने के लिए, वो भी आप अपने कंपनी के नाम से प्रिंट करवा के यहीं से मंगवा सकते हैं ऑर्डर देके www.indiamart.com से। दोस्तों, मशीन खरीदने और बिजनेस शुरू करने के बाद अगर हम इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट की बात करें तो हमें मशीन जो खरीदनी होगी वो दो लाख पचास हज़ार रुपये की कम से कम मशीन खरीदनी होगी। आप देख सकते हैं स्क्रब पैड पैकिंग मशीन जो है दो लाख पचास हज़ार रुपये की है, तो दो लाख पचास हज़ार रुपये हमारे इसमें खर्च हो जाएंगे। दूसरी जो है कार्यशील पूंजी यानी कि वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल पर हमें यहाँ कितना खर्च होंगे आप देख सकते हैं। ऊपर में लिखा हुआ है workers, raw materials, utilities and other expenses per day.
आप देख सकते हैं एक नंबर में स्क्रब पैड जो है अड़तालीस सौ पीस, यानी कि एक मशीन जो है एक मिनट में दस पीस पैक करेगी। तो एक मिनट में दस पीस पीस तो एक घंटे में 600 पीस, उसी तरह आठ घंटे में चार हज़ार आठ सौ पीस पैकिंग कर देगी मशीन। ये जो स्क्रब पैड है दो रुपए की हिसाब से इंडिया मार्ट पर मिल रहा है, आप देख चुके हैं। तो इसके हिसाब से नौ हज़ार छः सौ रुपये इसके हो जाएंगे। दो नंबर में आइए तो पैकेजिंग मटेरियल जो है वो चार हज़ार आठ सौ यानी कि अड़तालीस सौ पैकेट के लिए हमें पैकेजिंग मटेरियल पर पचास पैसे खर्च करने होंगे, वो भी इंडिया मार्ट से आपको मिल जाएंगे। तो इस पे दो हज़ार चार सौ रुपये हमारे खर्च हो जाएंगे। पैकिंग के लिए लेबर चाहिए तो लेबर हमें दो कम से कम रखने होंगे। अगर एक लेबर को हम तीन सौ रुपये भी देते हैं तो छः सौ रुपये डेली के हमारे लेबर के खर्च हो जाएंगे। उसके नीचे देखिए ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस जो है ये एक हज़ार रुपये हम मान लेते हैं और मिसलेनियस एक्सपेंसेस जो है एक हज़ार रुपये हम मान लेते हैं। पावर का एक हज़ार रुपये और अगर आप जगह जो है रेंट पर लिए हैं तो अगर पंद्रह हज़ार रुपये प्रति मंथ रेंट देते हैं तो पाँच सौ रुपये प्रतिदिन का रेंट, उस हिसाब से सोलह हज़ार एक सौ रुपये हमारे प्रतिदिन का इन्वेस्टमेंट होता है वर्किंग कैपिटल पर। उसके नीचे देखिए तो total cost of production on one packet, एक पैकेट पे हमारा खर्च कितना आया तो सोलह हज़ार एक सौ डिवाइडेड बाई फोर्टी एट हंड्रेड यानी कि तीन रुपये पैंतीस पैसे एक स्क्रब पैड पर हमारा इन्वेस्टमेंट हुआ, टोटल खर्च आया। दोस्तों अब हम बात करते हैं प्रॉफिट रिपोर्ट की। आप ऊपर में देख सकते हैं profit report of forty eight hundred packet scrub pad per day. एक दिन में अगर हम चार हज़ार आठ सौ पैकेट पैकिंग करते हैं तो नीचे देखिए cost of production on one packet आप देख चुके हैं तीन रुपये पैंतीस पैसे एक पैकेट पर हमारा कॉस्ट आया था। Total production on one day, एक दिन में हमारा चार हज़ार आठ सौ पैकेट पैक होता है, टोटल हमारा कॉस्ट आता है सोलह हज़ार एक सौ रुपये का वर्किंग कैपिटल पर एक दिन का खर्च। मार्केट प्राइस देखा जाए अगर, market price of one packet, market जो वैल्यू है उसका आठ से दस रुपये में मार्केट में बिक्री होता है। अगर हम, आप नीचे देख सकते हैं if you sell in market one packet R S पाँच, हम पाँच में बेचना पड़ेगा हमें क्योंकि हम होलसेलर को देंगे, होलसेलर से रिटेलर के पास जाएगा तो एक एक रुपए तो सबको चाहिए ही। तो अगर हम पाँच रुपए में भी सेल करते हैं तो टोटल प्रोडक्शन हमारा चार हज़ार आठ सौ पीस है, तो टोटल मार्केट वैल्यू हो जाएगा चार हज़ार आठ सौ इंटू फाइव यानी कि चौबीस हज़ार रुपये का हमारा मार्केट वैल्यू हो जाएगा एक दिन का प्रोडक्शन। तो प्रॉफिट इन वन डे, एक दिन का प्रॉफिट अगर हम निकालते हैं तो चौबीस हज़ार माइनस सोलह हज़ार एक सौ इक्वल टू सात हज़ार नौ सौ रुपये हमारे एक दिन के बेनिफिट हो जाएंगे इस बिजनेस से। अगर उस हिसाब से महीने में देखा जाए इन वन मंथ सात हज़ार नौ सौ इंटू थर्टी यानी कि दो लाख सैंतीस हज़ार रुपये हम महीने का कमा सकते हैं।
लेकिन दोस्तों होता क्या है, प्रोडक्शन तो हम कर देते हैं लेकिन हमारा माल जो है मार्केट में सप्लाई नहीं हो पाता है। इस इस वजह से हम प्रोडक्शन को डाउन करते हैं। तो आठ घंटा काम न करके, आठ घंटा मशीन न चला के सिर्फ दो घंटे भी हम मशीन चलाएंगे तो आप देख सकते हैं जहां एक दिन में हमारा आठ घंटे मशीन चलाकर सात हज़ार नौ सौ रुपये का मुनाफा होता था, तो सात हज़ार नौ सौ डिवाइडेड बाई फोर यानी कि सिर्फ दो घंटे मशीन चलाएंगे तब भी एक हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये हम डेली का इनकम कर सकते हैं। उस हिसाब से अगर हम तीस दिन यानी कि एक महीना प्रोडक्शन करें तब भी फिफ्टी नाइन थाउजेंड दो सौ पचास रुपये का हम मंथली इनकम कर सकते हैं इस बिजनेस से। दोस्तों आपको मैं यह भी बता दूं कि इस वीडियो में दी गई सभी जानकारी इंटरनेट एवं न्यूज़पेपर से ली गई जानकारी पर आधारित है। यह जानकारी केवल एजुकेशन पर्पस के लिए दी गई है। आप अगर इस बिजनेस को शुरू करना चाहते हैं और बुलंदियों को छूना चाहते हैं तो आपकी बहुत ज़्यादा मेहनत एवं लगन की ज़रूरत होगी। इसलिए आप कोई भी बिजनेस शुरू करें तो अपनी सूझबूझ से ही शुरू करें, क्योंकि हर कोई किसी भी बिजनेस को मुनाफे के लिए शुरू करता है, लेकिन उसे कभी-कभी लॉस का भी सामना करना पड़ता है। दोस्तों अगर आपको यह बिजनेस पसंद नहीं आया हो तो इस चैनल पर बहुत सारे ऐसे बिजनेस के वीडियो हैं जो कि तरह-तरह के बिजनेस के बारे में जानकारी देते हैं। इसके लिए आप मेरे चैनल के नाम पर क्लिक करके हमारे बहुत सारे वीडियो देख सकते हैं।
दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर एवं साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।